ये शराब पकड़ी गई है और क्या मामला था सर?
देखिए, दो ट्रक शराब आज रॉबर्ट्सगंज में पकड़ी गई है। थाना रॉबर्ट्सगंज एसओजी सर्विलांस की टीम ने, स्वाट की टीम ने मिलकर इस काम को किया है। इसमें दो ट्रक शराब की पकड़ी गई है, जिसमें 1740 पेटी शराब है, लगभग बीस हज़ार लीटर से ऊपर शराब है, जिसकी मार्केट वैल्यू एक करोड़ से ज़्यादा की है। उसमें उसको पुलिस ने बरामद किया है अवैध शराब को। इसमें तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई है, जो दो हिमाचल के रहने वाले हैं, एक पंजाब का रहने वाला है। ये शराब हिमाचल से चल के और बिहार जाने के लिए इन लोगों ने अवैध रूप से परिवहन करने के लिए शराब को लाया जा रहा था। बीच में मुखबिर की सूचना पे पुलिस ने इसे पुल पर रोक के इसकी जांच पड़ताल की, तो इसके जो दस्तावेज जो बने हुए थे, जो अभिलेख बने हुए थे, उनमें जो बार कोड और क्यूआर कोड था वो बिल्कुल फर्जी तरीके का था। उसको स्कैन करने पर वो विटामिन सप्लीमेंट उसमें खुल रहा था। उसकी जांच जब एक्साइज डिपार्टमेंट से और सेल टैक्स से कराई गई तो दोनों ने उसे फर्जी पाया। इसी क्रम में 420 सड़सठ अड़सठ साठ ऑब्लिक सिक्सटी थ्री एक्साइज एक्ट का मुकदमा इसमें पुलिस ने पंजीकृत किया है, तीन लोगों को गिरफ्तार किया है।
क्या तरीका था सर इनका? कोई खास तरीका था?
देखिए, ये जैसे पहले भी यहाँ पर गैंग पकड़ा गया है, हिमाचल से और पंजाब से शराब लेके चलते हैं और नॉर्थ ईस्ट में मतलब अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम इत्यादि जगह ले जाने के लिए शराब को लाते हैं, कागज़ में जो दिखाते हैं। लेकिन वास्तव में ये बिहार में किसी ज़िले में जाके, जो वहाँ पर चूँकि शराबबंदी है, महंगे दामों में बिकती है, तो बिहार में जाके इसे अनलोडिंग इसकी करते हैं। इसी तरीके के गैंग को ये पकड़ा है पुलिस ने।
सर ऐसा बता रहा था कि कोई विटामिन की गोली के नाम पर
जी हाँ, जैसा जैसा इन्होंने जो कागज़ जो दस्तावेज बना रखे हैं उसमें इन्होंने जो क्यूआर कोड दिया है, जो शराब का क्यूआर कोड है और जो बोतल के ऊपर भी क्यूआर कोड है, उसको स्कैन करने के बाद वो विटामिन की गोली, विटामिन की, विटामिन बी ट्वेल्व का सप्लीमेंट खुल के आ रहा है, जिसको जीएसटी हमारी सेल टैक्स की टीम ने ज़िले की और एक्साइज की टीम ने फर्जी पाया है।
तो इसमें किस तरह के लोग थे और क्या उसमें उन लोग का भी पता चल पाया?
देखिए, अभी इसमें ड्राइवर और खलासी पुलिस ने गिरफ्तार किए हैं, लेकिन इसमें जो जहां से लोड हुआ है उन लोगों की भी भूमिका संदिग्ध है, उन लोगों की भी हम विवेचना कर रहे हैं। अगर वो भी दोषी पाए जाएंगे तो उन लोगों के खिलाफ भी, चूँकि गिरफ्तारी वाली धाराएं हैं, सभी बड़ी धाराएं हैं, इसमें 420 आईपीसी, सड़सठ अड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ सड़सठ आईपीसी की धाराएं लगी हैं, तो उन लोगों की भी गिरफ्तारी अगली कार्रवाई में की जाएगी।
सर एक फ़ोटो वायरल।